प्रिय प्रदेशवासियों, आप अपने परिवार के साथ घर में रह करके कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ाई लड़ने में हमको पूरा सहयोग दे रहे हैं। मुझे इस बात का संतोष है कि इन दिनों में हिमाचल प्रदेश में कोई भी कोरोना वायरस का नया मामला सामने नहीं आया है, लेकिन फिर भी हमको सतर्क रहने की बहुत बड़ी आवश्यकता है। आप सब का स्वास्थ्य हमारे लिए महत्वपूर्ण है। उस दृष्टि से हम आप सबके साथ हर रोज बात करते रहते हैं और सरकार के विभिन्न निर्णयों की जानकारी भी आप तक पहुंचाने की हम कोशिश करते हैं। सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करने के लिए और उसके साथ साथ में आप सबकी सुविधा को ध्यान में रखते हुए हमने निर्णय लिया था पिछले कल कि हम कर्फ्यू में आज थोड़ा रिलैक्सेशन ज़्यादा देंगे और उस निर्णय के मुताबिक हमने तय किया कि सात बजे से एक बजे तक कर्फ्यू में ढील दी जाएगी ताकि आप अपना ज़रूरी सामान खरीद सकें। लेकिन हमने आज के अनुभव के आधार पर यह भी अनुभव किया कि इस रिलैक्सेशन के दौरान बहुत बड़ी संख्या में लोग अनावश्यक रूप में बाजार में घूमते रहे, जिस बात को आज के हालात में हमको परहेज करना चाहिए। इसलिए आज फिर से एक बार डिप्टी कमिश्नर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हमने सारे हालात पर चर्चा की और चर्चा करने के साथ साथ में हमने निर्णय लिया कि कर्फ्यू हिमाचल प्रदेश में अभी जारी रहेगा और कर्फ्यू में ढील देने का जो प्रावधान सिर्फ हमने तीन घंटे का रखा और सभी डिप्टी कमिश्नर अपने अपने जिले में सुनिश्चित करेंगे कब से कब तक समय इसके लिए निर्धारित किया जाए और आप सबको इस बात की सूचना समय पर पहुंच जाए। आज की इस बैठक में हमने एक महत्वपूर्ण निर्णय लिया है कि लोगों को जरूरत का सामान उनके घर तक पहुंचे, घर में मिले, इसको सुनिश्चित कैसे किया जा सकता है, इस व्यवस्था को हम आने वाले समय में खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं। और विशेष तौर से शहरी क्षेत्रों में जिला मुख्यालय, एसडीएम के मुख्यालय, ऐसे स्थानों पर हमारे सामान का वितरण विभिन्न माध्यम से लोगों के घर तक पहुंचे, इस बात को सुनिश्चित करने के लिए हमने आज विचार करने के बाद निर्णय लिया है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आने वाले समय में इस निर्णय को हम लागू करने की परिस्थिति में हो पाएंगे। हिमाचल प्रदेश देवभूमि के नाम से जाना जाता है और इसलिए हम सबका यह दायित्व बनता है, कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रदेश का अगर हमारे पड़ोस में है, हमारे आसपास है, उसको भोजन की अगर कमी हो, भोजन की अगर दिक्कत हो, रहने की अगर दिक्कत हो, ऐसी परिस्थिति में आप सब लोग उसका सहयोग करें, मदद करें। हमने सरकार की ओर से भी यह निर्णय लिया है, ऐसे लोगों की ऐसी घड़ी में मदद की आवश्यकता है और उस मदद में सरकार कभी पीछे नहीं हटेगी। आज तक के इस सारे कोरोना के खिलाफ अभियान में आप सबका बहुत सहयोग मिला है। मैं उसके लिए एक बार फिर से आपका आभार व्यक्त करता हूं। लेकिन यह अभियान अभी और वक्त लेगा। ऐसी परिस्थिति में मेरा आप सबसे निवेदन है कि सोशल डिस्टेंसिंग जो महत्वपूर्ण है उस पर आप ध्यान दें और अनावश्यक रूप में इस कर्फ्यू के दौरान कहीं भी ना निकले। मेरा आप सबसे निवेदन है कि अपने घर के नजदीक जहां भी आपको सामान उपलब्ध होता है वहीं से आप सामान खरीदें, दूर ना जाएं और अनावश्यक रूप से बाजार में और इसके साथ साथ सड़कों में घूमने ना निकलें, ये बहुत आवश्यक है। और एक बार फिर से मैं आप सबसे सहयोग के लिए आभार व्यक्त करता हूं और आने वाले समय में कोरोना के इस वायरस की इस लड़ाई के खिलाफ लड़ने के लिए आप सबका सहयोग हमेशा मिलता रहेगा। इस उम्मीद के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद, जय हिमाचल।